Hi friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि BSc के बाद आपको B.Ed करना चाहिए कि MSc करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी स्टूडेंट का यह क्वेश्चन आ रहा था कि सर हमने ग्रेजुएशन कर लिया है, BSc कर लिया है, तो BSc करने के बाद हमको B.Ed करना चाहिए कि MSc करना चाहिए, कौन सा ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में पूरा डिटेल से आपको बताएंगे आपको B.Ed करना चाहिए कि MSc करना चाहिए। इस video को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट यह वीडियो है। तो फ्रेंड्स चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि आपको BSc करने के बाद B.Ed करना चाहिए कि MSc करना चाहिए। तो फ्रेंड्स देखिए, यह क्वेश्चन काफ़ी स्टूडेंट का आ रहा था। तो फ्रेंड्स हम आपको बता देंगे कुछ B.Ed के बारे में कि अगर आप B.Ed करेंगे तो B.Ed के अपने क्या-क्या फ़ायदे हैं और BSc की बात करेंगे तो क्या फ़ायदा होगा, और MSc के बारे में भी बताएंगे कि अगर आप BSc के बाद MSc करते हैं तो उसके क्या फ़ायदे हैं। उसके आधार पर आप यह निकाल लीजिएगा कि आपको BSc करने के बाद MSc करना है कि B.Ed करना है। तो फ्रेंड देखिए, अगर आप BSc करने के बाद MSc करते हैं तो MSc करने के बाद आप जो है कि नेट जेआरएफ का पेपर दे सकते हैं और इसको अगर आप क्वालिफाई वगैरह करते हैं तो यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप वगैरह मिलती है। अगर आप पीएचडी करते हैं MSc करने के बाद, तो अगर फ्रेंड्स आप BSc के बाद MSc करते हैं तो आप पीएचडी वगैरह कर सकते हैं, नेट जेआरएफ का पेपर दे सकते हैं, उसके बाद जो है कि आप पीएचडी कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आप MSc करने के बाद नेट जेआरएफ का पेपर निकाल लेते हैं तो आपको स्कॉलरशिप वगैरह हर साल मिलती है, जो कि अगर आप पीएचडी करेंगे तो जी हाँ दोस्तों, आपका पीएचडी जो होता है वह तीन और पाँच साल का कोर्स होता है। तीन साल का भी पीएचडी होता है और पाँच साल का भी पीएचडी होता है। तो अगर आप नेट जेआरएफ का पेपर निकाल लेते हैं तो वहाँ पर हर साल जो है कि आपको स्कॉलरशिप वगैरह मिलती है पीएचडी करने पर। तो यह चीज़ें आप MSc करके कर सकते हैं। और फ्रेंड्स साथ ही में अगर आप पीएचडी करते हैं तो आप रिसर्च क्षेत्र में आगे जा सकते हैं, बहुत आगे बढ़ सकते हैं। वहीं पर फ्रेंड्स अगर आपका टीचिंग में इंटरेस्ट है तो अगर आप MSc करते हैं तो कॉलेज लेक्चरर बन सकते हैं, प्रोफेसर बन सकते हैं। तो यह सब फ़ायदे होते हैं अगर आप MSc करते हैं। वहीं पर फ्रेंड्स अगर आप जो है कि BSc करने के बाद B.Ed करते हैं तो वहाँ पर B.Ed करने के बाद आप कक्षा एक से लेकर के आठ तक टीचर बन सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर BSc करने के बाद जो है कि सीधे B.Ed कर लेते हैं तो वहाँ पर जो है कि आप टीचर बन जाते हैं, जो कि कक्षा एक से आठ तक के बच्चों को पढ़ा सकते हैं। वहीं पर फ्रेंड्स अगर आप MSc करके उसके बाद B.Ed करते हैं तब आप कक्षा बारह तक के टीचर बन सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप जो है कि BSc करने के बाद MSc करते हैं और MSc करने के बाद B.Ed कर लेते हैं तो आप कक्षा एक से लेकर के बारह तक के टीचर बन सकते हैं और उसमें पढ़ा सकते हैं। वहीं पर फ्रेंड्स अगर आप BSc करने के बाद B.Ed करते हैं और B.Ed करने के बाद भी अगर आप MSc कर लेते हैं तब भी जो है कि आप एलिजिबल रहेंगे, आप कक्षा ट्वेल्व तक जो है कि बच्चों को पढ़ा सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप सिर्फ BSc करके B.Ed करेंगे तब कक्षा आठ तक के जो है कि बच्चों को पढ़ा सकते हैं। तो फ्रेंड्स यह होता है मुख्य अंतर अगर आप BSc करके B.Ed करते हैं और BSc करके MSc करके B.Ed करते हैं तो फ्रेंड्स यह सब चीज़ें कर सकते हैं। उस आधार पर आप जो है कि सोच लीजिए। मेरी नज़र में तो अगर आप BSc किए हैं और आपको B.Ed करना है तो BSc के बाद आप सीधे B.Ed कर लीजिए, उसके बाद आप MSc करिएगा। क्योंकि फ्रेंड्स MSc जो होता है वह आपका दो साल का कोर्स होता है और B.Ed भी आपका दो साल का कोर्स होता है। तो वहीं पर अगर आप B.Ed आगे किए रहेंगे तो अगर उस बीच एक दो साल में वैकेंसी आएगी तो आप जो है कि प्राइमरी वगैरह के टीचर बन सकते हैं और साथ में आपका MSc धीरे धीरे होता रहेगा। तो बाद में जो है कि MSc कर लेंगे तो टीजीटी पीजीटी वगैरह भी आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो इसलिए फ्रेंड्स ज़्यादातर अच्छा यही रहेगा कि BSc करने के बाद आप B.Ed कर लीजिए, उसके बाद जो है कि आप MSc कर लीजिए। तो फ्रेंड्स चलिए इस वीडियो को स्टॉप करते हैं। I hope कि यह video आपको पसंद आई होगी। अगर यह video आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और फ्रेंड्स अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं अगले एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।